Current affairs funda में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ अभिषेक शर्मा और आज की इस वीडियो सेशन में हम 28 जून तक के सभी महत्वपूर्ण करंट अफेयर्स कवर करने वाले हैं। हमेशा की तरह आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा, आज भी आपको काफ़ी कुछ जानने के लिए मिलेगा। साथ ही गाइस, इस सेशन को शुरू करने से पहले आप सभी को बताना चाहूँगा, यदि आप हमारे daily current affairs PDF, weekly PDF और मंथली PDF चाहते हैं तो इस वीडियो के फर्स्ट कमेंट में या फिर डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर क्लिक करके पा सकते हैं। साथ ही आप गूगल प्ले स्टोर से करंट अफेयर्स फंडा ऐप को भी इंस्टॉल कर लीजिए, क्योंकि जो भी हमारा PDF मटेरियल है जिसमें हम आपको करंट अफेयर्स के साथ साथ स्ट्रेटेजी भी प्रोवाइड कराते हैं, ये सभी मटेरियल आपको हमारी करंट अफेयर्स फंडा ऐप पर ही उपलब्ध हो पाएगा। तो हमारे PDF और संबंधित यदि आपका कोई भी डाउट है, कुछ भी आप पूछना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा। तो चलिए फिर करते हैं शुरुआत इस वीडियो सेशन की। सबसे पहले 27 जून को पढ़े गए करंट अफेयर्स क्विकली रिवाइज कर लेते हैं। ब्रांड फाइनेंस द्वारा वर्ल्ड का स्ट्रॉन्गेस्ट होटल ब्रांड ताज को बताया गया है। आपको जानना चाहिए 27 जून को micro small and medium size enterprises day celebrate किया जाता है। साल 2022 में इसका थीम है MSMEs resilient recovery. 2022 UN ocean conference ये लिस्बन पोर्चुगाल होस्ट कर रहा है। आपको जानना चाहिए national small industries corporation limited NSIC जिसे आप कहते हैं, इसके chairman and managing director P Uday Kumar बनाए गए हैं। फोर्टीन्थ ब्रिक्स समिट जो कि चाइना की चेयरमैनशिप में हुई है, इसमें प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने पार्टिसिपेट किया वर्चुअली। आपको जानना चाहिए उड़ीसा से डीआरडीओ ने vertical launch short range surface to air missile जिसे आप VLSR SAM कहते हैं, इसको सक्सेसफुली फ्लाइट टेस्ट किया गया है। International day against drug abuse and illicit trafficking ये 26 जून को ऑब्जर्व किया जाता है और इस बार 2022 में इसका थीम है addressing drug challenges in health and humanitarian crisis. International day in support of victims of torture ये 26 जून को ऑब्जर्व किया जाता है। इस बार 2022 में इसका थीम है torture a crime against humanity. IIT Madras के रिसर्चर्स ने हार्वर्ड यूनिवर्सिटी के साथ कोलेबोरेशन में एक मशीन लर्निंग एल्गोरिदम जिसका नाम कोम्ब SGPO है, इसको डेवलप किया है और ये वाइल्ड लाइफ को पोचिंग से बचाएगी। आपको जानना चाहिए कि केवड़िया गुजरात में जो पार्लियामेंट्री कंसल्टेटिव कंसल्टेटिव कमेटी है मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स की, इन्होंने डिजास्टर मैनेजमेंट टॉपिक पर एक मीटिंग संपन्न की है। Cost inflation index financial year 2022-23 के लिए 331 है। आपको जानना चाहिए सी डॉट ने गैलोर नेटवर्क के साथ एक एग्रीमेंट किया है for collaborative development of end to end 5G radio access network products and solutions.
इंडियन एयरफोर्स इजिप्ट में टैक्टिकल लीडरशिप प्रोग्राम में शामिल हो रहा है। पंजाब के फॉर्मर डीजीपी दिनकर गुप्ता, इन्हें नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी यानी कि एनआईए का डायरेक्टर जनरल अपॉइंट किया गया है। Union minister of state for environment, forest and climate change Ashwini Kumar, इन्होंने बंगाल सफारी सिलीगुड़ी में एक साल का एक टाइगर है और इसका नाम अग्निवीर रखा है, इसको एक साल के लिए एडॉप्ट भी किया है। Union minister of railways Ashwini Vaishnaw, इन्होंने रेल भवन में policy and portal of e auction for commercial earning non fair revenue contracts launch किया है। प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने दिल्ली में वाणिज्य भवन को इनोग्रेट किया, साथ ही निर्यात पोर्टल यानी कि national import export for yearly analysis of trade इसको भी लॉन्च किया है। आपको जानना चाहिए इंटेलिजेंस ब्यूरो आईबी के नए चीफ बनाए गए हैं तपन डेका। साथ ही आपको ये भी जानना चाहिए कि ministry of housing and urban affairs ने प्रधानमंत्री आवास योजना अर्बन PMAYU के सात साल पूरे होने पर एक वर्चुअल इवेंट होस्ट किया है। आपको बता दें जो ये प्रधानमंत्री आवास योजना अर्बन है इसको 25 जून 2015 को लॉन्च किया गया था। चलिए अब 28 जून तक के सभी महत्वपूर्ण करंट अफेयर्स देख लेते हैं। Which state's Mo Bus Service has won the prestigious UN Public Services Awards for 2022? किस राज्य की मो बस सेवा ने 2022 के लिए प्रतिष्ठित संयुक्त राष्ट्र लोक सेवा पुरस्कार जीता है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन ए है उड़ीसा। तो यहाँ पर आप तो एक ये याद रखेंगे कि मो बस सर्विस ये उड़ीसा से संबंधित है और इसे यूनाइटेड नेशंस द्वारा पब्लिक सर्विस अवार्ड के लिए चुना गया है। टोटल कितनी सर्विस या फिर प्लेटफॉर्म या फिर ऑर्गेनाइजेशन को चुना गया है, ये है टेन। कभी-कभी एग्जाम में इस तरह पूछ लेते हैं कि उड़ीसा की मो बस जो सर्विस है इसको पब्लिक सर्विस अवार्ड दिया गया है, कुल मिलाकर कितने ऑर्गेनाइजेशन या फिर कितनी सर्विसेज को प्रोवाइड कराया गया है, तो आंसर होगा टेन। इस तरह से क्वेश्चन पूछ लेते हैं। आपको जानना चाहिए क्यों मो बस को इस अवार्ड के लिए चुना गया है, क्योंकि इसने सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स को अचीव करने हेतु जेंडर रिस्पॉन्सिव पब्लिक सर्विसेज को प्रमोट किया है। बाकी आपको जानना चाहिए मो बस सर्विस 6 नवंबर 2018 को उड़ीसा राज्य में लॉन्च की गई थी। उड़ीसा की अगर हम बात करें, गवर्नर गणेशी लाल है, आप सभी जानते हैं, कैपिटल भुवनेश्वर है और चीफ मिनिस्टर नवीन पटनायक है। उड़ीसा से संबंधित हमने जो हाल ही में करंट अफेयर्स पढ़े थे जल्दी से रिवाइज कर लेते हैं। तो शीतल षष्ठी फेस्टिवल यहाँ पर सेलिब्रेट किया गया हाल ही में। आपको जानना चाहिए इंडिया का फर्स्ट ट्राइबल हेल्थ ऑब्जर्वेटरी ये भी उड़ीसा में ओपन होगा। इंडिया का first Olympic values education programme Orissa में लॉन्च किया गया है। उड़ीसा ने twelfth hockey India senior women national championship title जीता है। और ये तो आप सभी जानते हैं कि 2023 का मेंस हॉकी वर्ल्ड कप उड़ीसा में संपन्न होगा।
Where is the G seven summit being hosted this year? The 2015 G7 summit was also hosted here. पूछ रहे हैं कि इस वर्ष G7 शिखर सम्मेलन कहाँ आयोजित किया जा रहा है। 2015 G7 शिखर सम्मेलन भी यहीं आयोजित किया गया था। ऑप्शंस आपके सामने हैं और सही आंसर ऑप्शन डी है, स्लॉस एल्माउ, जर्मनी। तो देखिए जो 2000, जो ये 2022 का forty seven, forty eighth G seven summit है, एडिशन भी याद रखेंगे, फोर्टी एट्थ जी सेवन समिट इस बार 2022 में जो है हुआ है 26 से 28 जून के बीच में, स्लोस एल्माउ, बेवेरियन एल्प्स, जर्मनी में। आपको बता दें 2015 में भी जर्मनी ने इसी जगह पर जी सेवन समिट को होस्ट किया था। इस बार इस समिट का यदि आप थीम कहें, गोल कहें या फिर मोटो कहें, यह है progress towards an equitable world. आपको जानना चाहिए जर्मन के जो चांसलर हैं, जर्मनी के चांसलर ओलेफ शोल्ज़, इन्होंने India, Argentina, Indonesia, Senegal, South Africa, इन सभी को इनवाइट किया था कि आप भी इस समिट में पार्टिसिपेट कीजिए। यूक्रेन के जो प्रेसिडेंट हैं इन्होंने भी वर्चुअली यहाँ पर पार्टिसिपेट किया है। आपको जानना चाहिए जर्मनी के पास सेवन्थ टाइम ये जी सेवन की प्रेसिडेंसी आई है, सातवीं बार ये इसको होस्ट कर रहा है और 2023 में जापान इसका प्रेसिडेंट बन जाएगा। जी सेवन समिट जापान में संपन्न होगी। अच्छा, ये जो जी सेवन समिट हुई है, फोर्टी एट जी सेवन समिट, यहाँ पर जो लीडर्स, जो जी सेवन लीडर्स हैं, इन्होंने डेवलपिंग कंट्रीज़ के लिए 600 बिलियन डॉलर इंफ्रास्ट्रक्चर इनिशिएटिव पे अनाउंस किया है ताकि वे क्लाइमेट चेंज को टैकल कर सकें। बाकी जी सेवन से संबंधित आप सभी जानते हैं कि ये लीडिंग इंडस्ट्रियलाइज्ड नेशंस का ग्रुप है जिसमें Canada, France, Germany, Italy, Japan, United Kingdom and United States शामिल हैं और जो यूरोपियन यूनियन के रिप्रेजेंटेटिव्स भी इसमें पार्टिसिपेट करते हैं। आपको जानना चाहिए पहले इसको वर्ल्ड इकोनॉमिक समिट बोला जाता था, उसके बाद इसको जी सेवन बोले जाने लगा और पहली इसकी मीटिंग 1975 में हुई थी। अगर हम 2022 तक की बात करें तो वर्ल्ड पॉपुलेशन का 10% जी सेवन समिट जो जी सेवन कंट्रीज़ हैं ये कंट्रीब्यूट करते हैं। ग्लोबल जीडीपी का 31% ये जी सेवन कंट्रीज़ से आता है। साथ ही ग्लोबल कार्बन डाइऑक्साइड एमिशन ये 21%, पूरे वर्ल्ड का 21% ये जी सेवन जो कंट्रीज़ है ये एमिट करती हैं। बाकी आपको ये भी जानना चाहिए कि जो जी सेवन है ये किसी ट्रीटी पर बेस्ड नहीं है और इसका कोई भी परमानेंट सेक्रेटेरिएट ऑफिस या फिर हेडक्वार्टर्स नहीं है। ये क्वेश्चन कई बार एग्जाम में पूछा जाता है कि जी सेवन का हेडक्वार्टर्स बताइए कहाँ पर है, तो तीन ऑप्शन दे देंगे, पेरिस, वियना, न्यूयॉर्क और लास्ट में दे देंगे नन ऑफ द अबव। तो उसमें सही आंसर होता है नन ऑफ द अबव, क्योंकि इसका कोई भी परमानेंट सेक्रेटेरिएट या फिर ऑफिस नहीं है।
तो ये सभी जी सेवन कंट्रीज़ हैं, साथ साथ यूरोपियन यूनियन के लीडर्स भी इसमें पार्टिसिपेट करते हैं। तो ये फ़िलहाल ये सभी लीडर हैं, देख लीजिएगा आप जो इसमें पार्टिसिपेट कर रहे हैं। भारत इसमें इनवाइट है, भारत को यहाँ पर इनवाइट किया गया है और कंट्रीज़ के साथ, ऑब्जर्वर आप कह सकते हैं। The US Supreme Court overturned abortion rights by revoking which 1973 landmark judgment which gave the women in America the abortion rights. अमेरिकी सुप्रीम कोर्ट ने 1973 के किस ऐतिहासिक फैसले को रद्द करके गर्भपात के अधिकार को पलट दिया जिसने अमेरिका में महिलाओं को गर्भपात का अधिकार दिया था? ऑप्शंस आपके सामने हैं, सही आंसर ऑप्शन ए रहेगा, रॉ वर्सेस वेड। तो देखिए जो विमेंस राइट है तो उसको एक तरह से एक विमेन राइट यहाँ पर काट दिया है यूएस के सुप्रीम कोर्ट ने। 1973 में रो वर्सेस वेड, ये सुप्रीम कोर्ट ने इस केस में एक जजमेंट दिया था और जो गर्भपात है, जो अबॉर्शन राइट है, उसको संवैधानिक राइट, कॉन्स्टिट्यूशनल राइट का दर्जा दिया गया था अमेरिका में, जो महिलाओं को संवैधानिक दर्जा दिया गया था कि आप गर्भपात करा सकते हैं। लेकिन अब क्या हुआ है, सुप्रीम कोर्ट ने इस फैसले को जो है पलट दिया है। सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि अब जो राज्य हैं अमेरिका में, जो राज्य हैं, इंडिविजुअल स्टेट्स जो हैं, वो अपने आप इस पर कानून बना सकते हैं। इसी के साथ जैसे ये फैसला आया, कई राज्यों ने जो एबॉर्शन लॉ है उसको जो है खारिज कर दिया, एबॉर्शन को अब जो है अनलॉफुल बना दिया है। तो इसकी काफ़ी आलोचना भी चल रही है अमेरिका में, इसलिए काफ़ी न्यूज़ में भी है। बाकी एक और न्यूज़ इससे संबंधित है कि यहाँ के जो प्रेसिडेंट हैं जो बाइडन, इन्होंने यूएस गन कंट्रोल बिल को भी साइन किया है और लगभग पिछले 30 साल में थोड़ा मजबूत गन कंट्रोल बिल माना जा रहा है। आपने देखा होगा कि गन की घटनाएं होती रहती हैं कि किसी बार में किसी व्यक्ति ने जो भीड़ है उस पर गन चला दी, ठीक है। तो यहाँ पर जो यंग बायर्स हैं उन पर थोड़ा स्ट्रिक्ट रहेंगे उनको लाइसेंस प्रोवाइड कराने के लिए। अच्छा, जो ये, जो ये एबॉर्शन वाला है तो इसमें थोड़ा विचारधारा का भी प्रभाव पड़ता है। ये तो खैर सुप्रीम कोर्ट का डिसीजन है, कहा जा रहा है कि वहाँ पर जो जजेस का पैनल है ये भी काफ़ी कंजर्वेटिव है। लेकिन यहाँ पर जो दो पार्टियाँ हैं मुख्य, जो रिपब्लिकन और डेमोक्रेटिक, तो जो रिपब्लिकन है, जो रिपब्लिक, रिपब्लिकन सोच वाले जो व्यक्ति हैं, जैसे ट्रंप रिपब्लिकन पार्टी से हैं और जॉर्ज डब्ल्यू बुश ये भी रिपब्लिकन प्रेसिडेंट रहे हैं अमेरिका के, तो इन लोगों, ये लोग इसके खिलाफ हैं, जो एबॉर्शन, एबॉर्शन लॉ है उसके खिलाफ हैं, ये नहीं चाहते कि एबॉर्शन लॉ रहे। लेकिन जो डेमोक्रेट्स हैं, जैसे कि डेमोक्रेट्स में ये जो बाइडन है और बराक ओबामा डेमोक्रेटिक प्रेसिडेंट रह चुके हैं यहाँ पर डेमोक्रेटिक पार्टी से, ये लोग इसके पक्ष में रहते हैं। मतलब एक सोच का भी यहाँ पर थोड़ा अंतर है। तो अब जो रिपब्लिकन वाले राज्य थे उन्होंने तुरंत उस लॉ को खारिज कर दिया, एबॉर्शन वाले को, उसको इलीगल बना दिया कि अब गर्भपात वगैरह नहीं हो पाएगा।
Who has been appointed the acting president of Indian Olympic Association? भारतीय ओलंपिक संघ के कार्यकारी अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन सी है अनिल खन्ना। तो अनिल खन्ना को इंडियन ओलंपिक एसोसिएशन आईओए का एक्टिंग प्रेसिडेंट बनाया गया है। आपको जानना चाहिए इससे पहले नरेंद्र ध्रुव बत्रा इसके प्रेसिडेंट थे और दिल्ली हाई कोर्ट ने इन्हें रिमूव कर दिया है। इंडियन ओलंपिक एसोसिएशन की बात करें तो इसकी स्थापना 1927 में हुई थी, हेडक्वार्टर्स न्यू दिल्ली में है। Who has been appointed president of India International Centre? India International Centre का अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया? सही आंसर ऑप्शन बी है श्याम सरन। तो श्याम सरन जो कि फॉर्मर फॉरेन सेक्रेटरी रहे हैं और prime minister's special envoy for nuclear affairs and climate change रहे हैं, इन्हें इंडिया इंटरनेशनल सेंटर का प्रेसिडेंट अपॉइंट किया गया है। आपको बता दें इंडिया इंटरनेशनल सेंटर ये एक नॉन ऑफिशियल ऑर्गेनाइजेशन है जो कि न्यू दिल्ली में लोकेटेड है। Who has become the first Indian cyclist to win silver medal in Asian Championship? एशियाई चैंपियनशिप में रजत पदक जीतने वाले पहले भारतीय साइकिलिस्ट कौन बने हैं? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन डी है रोनाल्डो सिंह लैतोंजम। तो भारत के रोनाल्डो सिंह ये फर्स्ट इंडियन साइकिलिस्ट बन गए हैं जिन्होंने एशियन ट्रैक चैंपियनशिप में सिल्वर मेडल जीता है और गोल्ड जीता है जापान के केंटो यामासाकी ने। तो एग्जाम में क्वेश्चन इस तरह से बन सकता है कि रोनाल्डो सिंह किससे संबंधित हैं, तो आप आंसर करेंगे साइकिलिंग, साइकिलिंग ना कि फुटबॉल। तो ये आप याद रखें। दूसरी बात यह है कि इन्होंने इसमें तीन मेडल जीते हैं। ये तीसरा मेडल लाइन का सिल्वर वाला। इससे पहले इन्होंने ब्रॉन्ज मेडल जीता वन किलोमीटर टाइम ट्रायल में और ब्रॉन्ज मेडल इन्होंने टीम स्प्रिंट इवेंट में जीता है। और जो ये रोनाल्डो सिंह है ये मणिपुर से हैं, ये भी आप याद रखेंगे। और ये भी याद रखेंगे कि कहाँ पर हुआ ये इवेंट, तो ये जो Asian track cycling championship 2022 हुई है ये Indira Gandhi indoor stadium New Delhi में हुई है। यहाँ पर जो भारत की साइकिलिंग टीम है इन्होंने 23 मेडल्स जीते हैं। अच्छा, एक चीज़ आप और याद रखिएगा यहाँ पर वेलोड्रोम। वेलोड्रोम क्या होता है, जो साइक-, साइकिलिंग का जो ट्रैक होता है जहाँ पर साइ-, ये साइकिल रेस वगैरह होती है, थोड़ा कर्व्ड होती है, इसकी साइड्स थोड़ी कर्व्ड रहती हैं ताकि टर्न जो है आसानी से हो सके। इस तरह की जो पूरा एक ट्रैक होता है उसको वेलोड्रोम बोलते हैं साइकिलिंग के लिए। तो ये आपके जो एग्ज़ाम होते हैं स्टेट के हों या एसएससी के, उनमें पूछ लेते हैं ना कि, अ, जैसे, अ, रिंग पूछ लेते हैं तो बॉक्सिंग किस में होती है, रिंग में होती है। और रिंक होता है एक आर आई एन के रिंक, वो आइस स्केटिंग के लिए होता है। तो इस तरह से पूछ लेते हैं। तो इसी तरह आप याद रखेंगे वेलोड्रोम ये क्या होता है, साइकिल रेस के लिए जो ट्रैक होता है उसको बोलते हैं।
What is India's latest FIFA world rankings? Bharat की नवीनतम फीफा विश्व रैंकिंग क्या है? सही आंसर ऑप्शन सी है 104। तो फीफा ने लेटेस्ट रैंकिंग जारी की है, इसमें भारतीय फुटबॉल टीम की जो रैंकिंग है ये 104 है, दो प्लेसेस ऊपर आई है भारत। और अगर हम एशियन फुटबॉल कॉन्फेडरेशन मेंबर्स की में बात करें तो भारत नाइनटीन्थ प्लेस पर है। और टॉप रैंकिंग इसकी है ब्राज़ील की, ओवरऑल ब्राज़ील पहले नंबर पर है, देख सकते हैं, फिर बेल्जियम है, फिर अर्जेंटीना, फिर फ्रांस, फिर England. Online food delivery platform Zomato will acquire Blink Commerce. What was Blinkit Commerce Private Limited? What was Blinkit formerly known as? Online food delivery platform Zomato Limited Blinkit Commerce Private का अधिग्रहण करेगा। आपको बताना है, चाहे आपको बताना है कि ब्लिंकिट को पहले किस नाम से जाना जाता था। ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन डी है ग्रोफर्स। ब्लिंकिट है ये, ब्लिंकिट। तो देखिए ब्लिंकिट जिसे पहले ग्रोफर्स के नाम से जाना जाता था, तो इसे अब online food delivery platform Zomato acquire करेगा चार हज़ार चार सौ सैंतालीस दशमलव चार आठ करोड़ रुपीस में। What is India's domestically produced vaccine against COVID nineteen for pets and zoo animals called? पालतू जानवरों और चिड़ियाघर के जानवरों के लिए कोविड नाइन्टीन के खिलाफ भारत का घरेलू स्तर पर उत्पादित टीका क्या कहलाता है? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन सी है एनोकोवैक्स। तो देखिए एनकोवैक्स ये जो है एक inactivated SARS CoV two delta vaccine है एनिमल्स के लिए, और ये डेल्टा और ओमिक्रॉन वेरिएंट्स इनको न्यूट्रलाइज करता है और डॉग्स, लायंस, लेपर्ड्स इन सभी के लिए जो है ये सेफ है। आपको बता दें इसको बनाया है हरियाणा के ICAR National Research Centre on Equines ने। तो ये कहाँ पर है सेंटर? हरियाणा में है। एनोकोवैक्स, एनोकोवैक्स याद रखिएगा। Pakistan has secured a deal with which organization to restore the stalled 6 billion US dollar assistance package and unlock doors for financing from other international sources. Pakistan ने 6 अरब डॉलर के रुके हुए सहायता पैकेज को बहाल करने और अन्य अंतर्राष्ट्रीय स्रोतों से वित्त पोषण के लिए किस संगठन के साथ समझौता किया? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन डी है इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड। तो देखिए इंटरनेशनल लेवल की न्यूज़ है, ये भी हमारे लिए महत्वपूर्ण रहेगी क्योंकि पड़ोसी देश से संबंधित है। तो पाकिस्तान से जो इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड के साथ एक डील की है, क्योंकि जो सिक्स बिलियन यूएस डॉलर की जो असिस्टेंस पैकेज है इसका वो रुका हुआ है, तो उसी को सुलझाने के लिए यहाँ पर पाकिस्तान ने इसके साथ एक डील की है। किसके साथ? आईएमएफ के साथ। The government has set a target of increasing non fossil power capacity to dash gigawatt by 2030। सरकार ने 2030 तक गैर जीवाश्म बिजली क्षमता को कितने गीगावाट तक बढ़ाने का लक्ष्य रखा? सही आंसर ऑप्शन बी है 500।
देखिए क्यों न्यूज़ में है, ब्लूमबर्ग एनईएफ, इसने ये एक रिसर्च कंपनी है, इसने एक रिपोर्ट जारी की है। उसमें कहा है कि यदि भारत 2030 तक अपने जो विंड और सोलर कैपेसिटी इंस्टॉलेशंस वाला जो गोल है कि इतनी विंड कैपेसिटी हम इंस्टॉल करेंगे या फिर सोलर कैपेसिटी इतनी प्राप्त कर लेंगे, तो इस तरह के गोल यदि 2030 तक अचीव करना चाहता है तो भारत को 223 बिलियन यूएस डॉलर की इन्वेस्टमेंट की ज़रूरत पड़ेगी। साथ ही ये भी आपको जानना चाहिए कि गवर्नमेंट ने 2030 तक 500 गीगावाट की non fossil power capacity achieve करने का टारगेट रखा है। Name the Union Minister of State for Food Processing Industries who inaugurated the National Conference on Millets on the theme The Future Superfood for India in New Delhi. केंद्रीय खाद्य प्रसंस्करण उद्योग राज्य मंत्री का नाम बताइए जिन्होंने नई दिल्ली में भारत के लिए भविष्य सुपर फूड विषय पर राष्ट्रीय बाजरा सम्मेलन का उद्घाटन किया। ऑप्शंस आपके सामने हैं, सही आंसर ऑप्शन सी है प्रहलाद सिंह पटेल। तो प्रहलाद सिंह पटेल हैं Union Minister of State for Food Processing Industries. इन्होंने न्यू दिल्ली में एसोचैम के द्वारा ऑर्गेनाइज किया गया नेशनल कॉन्फ्रेंस ऑन मिलेट्स, इसको इनॉग्रेट किया है और इसका थीम रहा the future super food for India. आपको जानना चाहिए भारत फिफ्थ लार्जेस्ट एक्सपोर्टर है मिलेट्स का ग्लोबली और साल 2023 ये यूनाइटेड नेशंस द्वारा international year of millets declare किया गया है। ये महत्वपूर्ण रहेगा। हाल ही में एक पीसीएस एग्जाम हुआ था, उसमें पूछा गया था, मैंने टेलीग्राम पर भी आपके साथ वो शेयर किया है उस क्वेश्चन की इमेज, तो टेलीग्राम भी ज्वाइन कर लिए कीजिए आप, क्योंकि मैं उस पर डालता रहता हूँ जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं या फिर हाल ही में जो संपन्न एग्जाम हो रहे हैं उसमें जो करंट अफेयर्स पूछे जा रहे हैं, तो current affairs funda Telegram channel है हमारा, उसको ज्वाइन कर लीजिएगा। तो याद रखेंगे जो 2023 का साल है उसको UN international year of millets के नाम से जाना जाएगा। Card nine one, a global payment issuance infrastructure company, announced a strategic partnership with RuPay and which bank. वैश्विक भुगतान जारी करने वाली अवसंरचना कंपनी कार्ड नाइन वन ने रुपे और किस बैंक के साथ एक रणनीतिक साझेदारी की घोषणा की? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन ए है यस बैंक। तो कार्ड नाइन वन जो कि एक global payment infrastructure powering business to business payment company है, इसने यस बैंक और रुपे के साथ पार्टनरशिप की है। तो इस पार्टनरशिप में अलग अलग तरह के जो कार्ड इंस्ट्रूमेंट्स है ये लॉन्च करेंगे और अपने जो जो डिजिटल अपने आप को डिजिटाइज करने का जो है प्रयास करेंगे रुपे की सहायता से, एनपीसीआई की सहायता से। बाकी यस बैंक की बात करें तो सीईओ प्रशांत कुमार हैं, हेडक्वार्टर्स मुंबई में है, टैगलाइन है एक्सपीरियंस अवर एक्सपर्टीज। हाल ही में हमने एक महत्वपूर्ण करंट अफेयर यस बैंक से संबंधित पढ़ा था कि इसने स्टार्टअप्स के लिए एग्री इन्फिनिटी प्रोग्राम लॉन्च किया है।
Researchers at which IIT have indigenously developed a metal 3D printer for aerospace, defense and general engineering applications. किस आईआईटी के शोधकर्ताओं ने एरोस्पेस, रक्षा और सामान्य इंजीनियरिंग अनुप्रयोगों के लिए स्वदेशी रूप से मेटल 3D प्रिंटर विकसित किया? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन बी है आईआईटी जोधपुर। तो आईआईटी जोधपुर के रिसर्चर्स हैं जिन्होंने aerospace, defence and general engineering applications के लिए मेटल का 3D प्रिंटर डेवलप किया है। ये पूरी तरह से भारत में बना है। Which state team won their maiden Ranji Trophy title beating Mumbai by 6 wickets in the final at M Chinnaswamy Stadium in Bengaluru? किस राज्य की टीम ने बेंगलुरु के एम चिन्नास्वामी स्टेडियम में फाइनल में मुंबई को 6 विकेट से हराकर अपना पहला रणजी ट्रॉफी खिताब जीता है? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन डी है मध्य प्रदेश। महत्वपूर्ण क्वेश्चन रहेगा आपके आने वाले एग्जाम्स के लिए। तो मध्य प्रदेश ने अपना पहला रणजी ट्रॉफी टाइटल जीता है, फाइनल में हराया है 41 बार की चैंपियन मुंबई को। कहाँ पर हुआ मैच? एम चिन्नास्वामी स्टेडियम बेंगलुरु में 6 विकेट से हराया है। तो मध्य प्रदेश को 108 रन का टोटल फोर्थ इनिंग में चेस डाउन करना था और इन्होंने चेस कर लिया। तो यहाँ पर आप ये भी याद रखेंगे कि पहला टाइटल है मध्य प्रदेश का। इस तरह से भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि कौन सा टाइटल जीता अपना, पहला, दूसरा, तीसरा, तो पहला टाइटल है। बाकी आपको जानना चाहिए मध्य प्रदेश टीम के कैप्टन आदित्य श्रीवास्तव रहे और मध्य प्रदेश के कोच रहे Chandrakant Pandit. Previous assignment questions के आंसर देखेंगे। Which continent has the maximum number of countries? Answer is Africa. तो अफ्रीका में 54 जो है इंडिपेंडेंट स्टेट्स हैं। National Development Council was set up on which date? Answer is 6 August 1952. India's current account deficit declines to 13.4 billion US dollar in quarter 4 of fiscal year 22. Ma Gridha Kashyasivi Dhanam or do not be greedy for anyone's, anyone's wealth is the motto of Lokpal. The government has increased the agricultural credit target to rupees 18 lakh crore for the 2022-23 fiscal from rupees 16.50 lakh crore for the current fiscal. और आप में से कई एस्पिरेंट्स ने बिल्कुल सही आंसर दिया है। फ्रेंड्स, पार्टिसिपेट किया कीजिए ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में। दो ढाई हज़ार एस्पिरेंट आप देखते हैं और उसमें भी पार्टिसिपेशन केवल 20-25 बच्चों का रहता है। तो आप ही देखिए क्या ये बिल्कुल क्या ये सही बात है। तो ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में पार्टिसिपेट करें। चलिए आज के असाइनमेंट क्वेश्चन बताइएगा। सिंपल क्वेश्चन है, कोशिश कीजिएगा कि ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में आप पार्टिसिपेट करें। India is the world's dash largest producer of salt. Who is the secretary general of the Rajya Sabha? Of which state was Draupadi Murmu the governor? Draupadi Murmu ये किस राज्य की गवर्नर थी आपको बताना है।
Gustavo Petro got elected as the president of which country? New Development Bank is a multilateral bank established by which transcontinental organization? तो पांच क्वेश्चंस के आंसर आपको बताने हैं। साथ ही आपको बता दूं कि एक वीडियो भी हमने अपलोड की है जिसमें 2022 में जितने भी बैंक्स हैं जिनका लाइसेंस आरबीआई द्वारा रद्द किया गया है उसकी एक पूरा कंपाइलेशन डाला हुआ है, उसकी PDF भी टेलीग्राम में डाली हुई है, तो देख लीजिएगा। वीडियो देखनी है वीडियो देख लीजिएगा, PDF चाहिए तो टेलीग्राम को ज्वाइन कर लीजिएगा। टेलीग्राम में हमारा current affairs funda नाम से, उसको ज्वाइन कर लीजिएगा। और कोई भी अगर आपका डाउट है तो आप हमारे जो टेलीग्राम में डिस्कशन ग्रुप है उसमें डाल सकते हैं। कोई भी आपका क्वेश्चन हो तो जो आपके फेलो एस्पिरेंट्स हैं वो उसका आंसर वहाँ पर दे देते हैं, कोई पजल हो या फिर क्वांट से संबंधित कोई क्वेश्चन हो। साथ ही यहाँ पर हमारे करंट अफेयर्स की प्लेलिस्ट दी गई है, इसको आप जरूर देखें और अपने दोस्तों के साथ, फेलो एस्पिरेंट के साथ हमारे करंट अफेयर्स को शेयर जरूर करें। और आज का ये सेशन आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। Thank you guys.